बिहार में कभी नहीं बनेंगे BJP, भले वो गठबंधन में आ जाए लेकिन वो बनेंगे नहीं।
इसके पीछे क्या कारण है कि इन्होंने कहा कि राज्य में कभी BJP नहीं बन पाएंगे, चाहे गठबंधन में ही क्यों ना आ जाए?
तो मेरा कहने का मतलब है कि अब आज से मतलब पाँच साल पहले, मतलब इसे उसके भी पाँच साल पहले आप देखे थे कि लालू यादव और मतलब जिस, जिस समय गठबंधन हुआ था तो नीतीश कुमार भी जान रहे थे कि इस बार हम नहीं जीत पाएंगे, तो उन्होंने गठबंधन किया जी। उसी समय से उनका नाम पलटू चा पड़ गया। जो समय गठबंधन तोड़ के उसके बाद BJP मिल गए थे, जीते थे और उसके बाद मतलब तुरंत उसके बाद ही, जीतने के बाद ही उसके बाद BJP में मिल गए थे, मिल गए थे ना। तो उनको पता भी था, उनको पता था कि हम बिहार से नहीं जीत पाएंगे। और शायद उन लोगों मतलब जो भी हो बातचीत होता होगा तो वो लोग जानते थे, या तो उनका प्लानिंग होगा या तो सोच होगा वैसा कि अगर जो वो लोग भी जान, जान रहे होंगे कि नहीं इस बार तो मेरा सीट नहीं हो पाएगा बिहार से।
नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं Eknews24। देखिए, लोकसभा चुनाव आने को है, 2024 में हम पदार्पण कर चुके हैं और वहां से आप देखिए लोकसभा चुनाव को लेकर बहुत सारी बातें भी सामने आ रही है और साथ में राजनीति एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी पहल है कि जाके बिहार की राजनीति को भी बात करें या फिर नेशनल राजनीति की बात करें यानी कि राष्ट्र की, तो फिर क्या क्या कमियाँ निकल कर आती है, क्या क्या ऐसी बातें रहती है जिसको ध्यान में रख कर आम जनता को वोट देना चाहिए। तो आइए, हमारे पीछे कुछ जनता है, बिहार के ही लोग हैं, उनसे हम बात करेंगे कि सबसे पहले बताइए कि राजनीति की बात करें तो देश की राजनीति, उसे आप किस नज़रिए से देखते हैं, पहले ये बताइए।
किस नज़रिए से देखना चाहिए भैया? वही नज़रिया से हम देख रहे हैं, वही नज़रिया मेहनत करके खाते हैं, नौकरी तो है नहीं, बस मजदूरी करते हैं, खेती बाड़ी है कुछ, अपना जीवन चल रहा है। और क्या नज़रिया देखेंगे, बिना मेहनत का कुछ हो सकेगा बताइए?
यानी कि जिस तरीके से आप बोल रहे हैं, हम ये समझ सकते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद देश आज़ाद तो हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं गुलाम हम अभी भी हैं। पहले अंग्रेजों के थे, अब सरकार के हैं।
अब ये तो हमको समझ में नहीं आता, हम गुलाम तो नहीं हैं।
किस पार्टी को आप सपोर्ट करते हैं? किस पार्टी को?
हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते हैं।
किसी को नहीं करते हैं?
नहीं।
अच्छा, क्या कारण है? मतलब कि देश चला कभी तो वोट दिए होंगे ना ज़िंदगी में?
वोट दिए हैं राजद को।
राजद, यानी आप राजद को मानते हैं।
हम्म।
अच्छा, क्या समझिएगा, जैसा इन्होंने कहा कि ये राजद को मानते हैं, तो राजद पार्टी आपके नज़रिए में, कहने का तो राज्य की सबसे बड़ी पार्टी है ही, लेकिन क्या काबिलियत वो राजद में है?
RJD में सर देखा जाए तो स्टार्टिंग तो शुरू से वही किए थे बिहार में, जो भी कुछ स्टार्टिंग तो उन्हीं का था, जो नीतीश कुमार जो बने थे उसके बाद, उसके बाद तो उन्हीं, उन्हीं के जैसे कि माना जाए कि जब नीतीश कुमार जब खड़े हुए थे मतलब वोटिंग में, तो उस समय तो जानवे किए थे कि पटना में गांधी मैदान में बम फटा था, ये आप बात जानते हैं, फटा था ना, जहाँ जो समय नीतीश कुमार इलेक्शन लड़ने वाले थे। क्या आर, RJD में जब RJD के सरकार था, जब नेता मतलब बने थे तो क्या बम फटा था?
बम तो नहीं फटा था। इसका मतलब है कि पब्लिक को आकर्षित करने के लिए किया गया था कि अपने प, अपने तरफ ध्यान खींचने के लिए। ऐसा तो नहीं है। पहले कभी हुआ था क्या वो काम? नहीं ना हुआ था भैया। आप भी सच सच बोलिएगा, क्या हुआ था?
अच्छा, कहीं ना कहीं राजद के लोगों पर बहुत सारे ब्लेम भी लगते
हमको हमको ये कहना है ना कि नेता कोई भी हो, मतलब पब्लिक के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। अब बम फटा था उस समय, आदमी लोग को भी तो घायल जान भी गई थी, घायल भी हुए थे। अरे हाँ, पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स करते हैं, इसका मतलब ये तो नहीं किसी के जान के साथ खेलिएगा। हम उस समय हम भी थे, उस समय हम तो बच्चा थे, मगर हमको पता चला तो हमको हमको लगा था कि हमको ऐसा अनुभव हुआ कि ज़रूर ये लोग का मतलब लोगों का आकर्षित करना उनका मतलब मेन मोड़ा वही था और कुछ नहीं। उसके बाद से देखें ही कि उसके बाद से तो लगातार बनते ही रहे, पलटू चा बने बनते ही।
हैं। जहाँ तक राजद की बात करें तो एक बात बताइए, उन पर बहुत सारे आरोप भी लगते हैं, चाहे चारा घोटाला को लेकर हो या फिर ऐसे ऐसे आरोप कि गुंडा राज, जंगल राज राजद ही लाते हैं, तो आरोप लगते हैं, उसको आप किस नज़रिए से देखते हैं कि राजद को आप सपोर्ट करते हैं तो क्या इन सब मैटर को हटाकर आप सपोर्ट करते हैं कि इन सबको जोड़कर ही सपोर्ट करते हैं?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं है। वो कुछ सब गलत आरोप लगाते हैं भाई। सब उन पर जो भी आरोप है सब गलत आरोप है। लालू जी चारा घोटाला थोड़ी ना किए ये सब। जो विरोधी है उन पर जो है ऑब्जेक्शन लगा करके उसको परेशान कर रहे हैं और कुछ नहीं है इस सब में। कोई जान नहीं है ये चारा घोटाला।
चलिए, लोकसभा चुनाव पर आता है तो आपको क्या लगता है कि भारत में इस बार जो लोकसभा चुनाव होने वाला है चौबीस में, उसको लेकर आप क्या समझते हैं कि कौन सी पार्टी दोबारा से, क्या भाजपा तीसरी बार बनेगी या फिर कोई और अन्य पार्टी आपके नज़र में है?
केंद्र में जो है ना BJP ही बनेंगे, वो क्लियर है। केंद्र में BJP का ही, राज्य में नहीं बनेंगे उनका।
राज्य में BJP नहीं बनेगी?
नहीं, बिहार में कभी नहीं बनेंगे BJP, भले वो गठबंधन में आ जाए लेकिन वो बनेंगे नहीं।
लेकिन इसके पीछे क्या कारण है कि इन्होंने कहा कि राज्य में कभी BJP नहीं बन पाएंगे, चाहे गठबंधन में ही क्यों ना आ जाए?
तो मेरा कहने का मतलब है कि अब आज से मतलब पाँच साल पहले, मतलब इसे उसके भी पाँच साल पहले आप देखे थे कि लालू यादव और मतलब जिस समय गठबंधन हुआ था तो नीतीश कुमार भी जान रहे थे कि इस बार हम नहीं जीत पाएंगे, तो उन्होंने गठबंधन किया जी। उसी समय से उनका नाम पलटू चा पड़ गया। जो समय गठबंधन तोड़ के उसके बाद BJP मिल गए थे, जीते थे और उसके बाद मतलब तुरंत उसके बाद ही, जीतने के बाद ही उसके बाद BJP में मिल गए थे, मिल गए थे ना। तो उनको पता भी था, उनको पता था कि हम बिहार से नहीं जीत पाएंगे और शायद उन लोगों मतलब जो भी हो बातचीत होता होगा तो वो लोग जानते थे, या तो उनका प्लानिंग होगा या तो सोच होगा वैसा कि अगर जो वो लोग भी जान जान रहे होंगे कि नहीं इस बार तो मेरा सीट नहीं हो पाएगा बिहार से, तो कुछ दिमाग अपना लगाएं और उसके बाद उसी समय से नीतीश कुमार को पलटू चा नाम पड़ गया।
अच्छा, आपने एक अभी बात कही थी आप राजद सपोर्टर हैं, लेकिन आप कहते हैं कि भाजपा की सरकार बनेगी केंद्र में, और सपोर्ट करते हैं राजद को?
ऐसा कि मतलब बिहार में जो है ना BJP को कभी मतलब मतलब
क्या कारण है ऐसा कि बिहार में BJP देश चला रही है तो क्या बिहार नहीं चला सकती है?
देखिए, खास करके उत्तर प्रदेश और बिहार, ये दो जगह जातिवादी है। ये लेकर के यहाँ पर
कहीं ना कहीं आप मानते हैं कि राजद जीतेगी तो जातिवादी से ही जीतेगी?
जातिवादी कुछ ऐसा काम भी किया है, वो काम का भी है उनके पास कि ऐसा थोड़ी है कि जातिवादी काम भी किए हैं।
लेकिन बहुत लोग आरोप भी लगाते हैं कि राजद जो है वो यादवों और मुसलमानों की पार्टी है।
ना ना, ऐसा कुछ नहीं है, यह सब अफवाह है, अफवाह है, ऐसा कुछ नहीं है।
तो आपने देखा कि हमने इस समय ज़्यादा लोग नहीं, सिर्फ दो लोगों से बात किया और जाना कि ज़्यादा मत से अच्छा है कि बेहतर मत जाने, और जाना कि किस प्रकार से कौन सी पार्टियों को लोग सपोर्ट करते हैं और ऐसा क्या कारण है कि लोग राजद या भाजपा के पीछे जाते हैं। तो इन्होंने साफ तौर पर हमने जाना कि राज्य में यहाँ की जनता का मानना है, पटना की जनता का, कि राज्य में अगर सरकार बनेगी तो राजद की ही बनेगी और भी, भी भाजपा अगर महागठबंधन में भी आ जाती है तो भाजपा की सरकार नहीं बनेगी, राजद के अलावा और कोई पार्टी है नहीं। और केंद्र में अगर बात करें तो केंद्र में भाजपा की ही सरकार जैसी है वैसी कायम रहेगी और दूसरी कोई पार्टी उनके विरुद्ध में है नहीं। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे ट्वेंटी फोर। मैं नंदन अपने सहयोगी पिंटू के साथ, धन्यवाद।